हेलो एवरीवन, सो आज हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा न्यूमेरिकल वाला पार्ट। evolution के अंदर आपको कुछ न्यूमेरिकल्स भी मिल सकते हैं, इनमें से कुछ MUTATION के ऊपर बेस्ड हैं और कुछ genetic drift के ऊपर बेस्ड हैं। इनमें से कुछ तो ऐसे हमारे पास में फॉर्मूला होंगे जिनकी अच्छी खासी डेरिवेशन है हमारे पास, तो उनको हम डेरिवेशन से समझेंगे। और उसके बाद कुछ फॉर्मूला ऐसे हो सकते हैं जिनकी हमारे पास में बहुत अच्छी डेरिवेशन नहीं है, तो हमें उनसे उलझने की ज़रूरत नहीं है। जैसा है वैसा का वैसा आप याद करके जाएं। एग्जाम में अगर आएगा तो हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा और आप आसानी से उसे सॉल्व कर पाएंगे उस फॉर्मूला के साथ में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारे पहले टॉपिक से। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे MUTATION. MUTATION का क्या रोल है यहां पर। मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूं, उसके बाद मैं आपको इसे प्रूव करके दिखाऊंगा। स्टेटमेंट ये है कि mutation leads to change in allele frequency. Mutation से allele frequency चेंज होती है, ठीक है। अब मैं आपसे ये आपको बताता हूं कैसे ये हो सकता है। मान लीजिए मेरे पास एक पॉपुलेशन है और पॉपुलेशन के अंदर चार मेंबर्स हैं कैपिटल ए कैपिटल ए, दो मेंबर्स हैं कैपिटल ए स्मॉल ए, और सपोज करिए एक बार के लिए चार मेंबर्स हैं स्मॉल ए स्मॉल ए। ये एक हाइपोथेटिकल पॉपुलेशन है, टोटल टेन मेंबर्स हो गए यहां पे। अब जरा इस पॉपुलेशन के अंदर कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी चेक करिए। कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी तो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, इजी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहां टोटल टेन कैपिटल ए है, राइट। और टेन कैपिटल ए के साथ यहां टोटल ट्वेंटी एलील्स हैं। तो ये हार्डी विनबर्ग फॉर्मूला का इस्तेमाल करने के बाद ये फ्रीक्वेंसी आती है जीरो पॉइंट फाइव। मैंने आपको थोड़ा सा अलग तरीके से और इजी वे में बताया है, आप चाहें तो प्रॉपर फॉर्मूला से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी ये आ गई, स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी देखिए कितनी आती है यहाँ पे। बची हुई फ्रीक्वेंसी स्मॉल ए की ही होगी, तो स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी भी यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव आ गई, ठीक है ये चीज। अब अब जरा गौर करिएगा, इस पॉपुलेशन के अंदर मान लो ये जो मेंबर है इसमें एक MUTATION हो गया और MUTATION से ये कैपिटल ए स्मॉल ए बन गया, यानी इसका जो एक कैपिटल ए है उस एलील में MUTATION हो गया और MUTATION से वो एलील भी स्मॉल ए बन गया है। तो अब ये पॉपुलेशन कैसे मॉडिफाई हो गई, देखो इस पॉपुलेशन में अब बचे हैं तीन कैपिटल ए कैपिटल ए और तीन हो गए हैं कैपिटल ए स्मॉल ए और चार स्मॉल ए स्मॉल ए पहले से ही है यहां पे। अब जरा आप टेक्निकली देखिए कि कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी क्या आ रही है। यहां पर एक MUTATION हुआ है, ध्यान रखिएगा ये एक MUTATION है और MUTATION से एक कैपिटल ए स्मॉल ए में बदल गया। तो यहां पर अभी अगर मैं कैलकुलेट करूंगा तो एक कैपिटल ए कम हो गया ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नाइन कैपिटल ए है आउट ऑफ ट्वेंटी। तो ये फ्रीक्वेंसी देखिए कितनी आ गई, जीरो पॉइंट फोर फाइव, सही है। और अगर ये फ्रीक्वेंसी ये है तो स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, जीरो पॉइंट फोर फाइव को माइनस करो वन से तो zero point five five. Hence proved कि allele frequency चेंज होती है MUTATION के कारण। आपके सामने है, MUTATION से पहले एलील्स की फ्रीक्वेंसी कुछ थी, MUTATION के बाद में एलील की फ्रीक्वेंसी कुछ और हो गई है। ये चीज समझ में आ गई। अब अपन समझते हैं कुछ और बातें। एक MUTATION होता है, इसे कहते हैं forward mutation. Forward mutation, forward mutation का मतलब होता है जब कैपिटल ए स्मॉल ए बन जाए, यानी कि वाइल्ड एलील है वो म्यूटेंट एलील बन जाए, इसे कहते हैं फॉरवर्ड MUTATION. और फॉरवर्ड MUTATION है उसको लिखते हैं म्यू से, ये है फॉरवर्ड MUTATION. अब हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि कैपिटल ए में MUTATION हुआ तो ये स्मॉल ए बन गया, इसका मतलब कैपिटल ए का नंबर कम हो जाएगा। अगर ऐसा होता है तो पॉपुलेशन से कैपिटल ए का नंबर कम होगा और स्मॉल ए का नंबर बढ़ेगा। ये बात समझ में आई आपको? अब यदि मैं इसे हार्डी विनबर्ग की भाषा में बोलूं तो मैं ये कह सकता हूं ना कि यहां पे P में MUTATION हुआ और P है वो Q बन गई, डोमिनेंट कॉपी रिसेसिव बन गई, तो डोमिनेंट कॉपी P होती है, रिसेसिव कॉपी है वो Q होती है। तो ये हो गया हमारे पास कि भाई P का नंबर कम हो जाएगा और Q का नंबर बढ़ जाएगा इसमें, ठीक है। अब फॉरवर्ड MUTATION को चेक करने के लिए हम चेक करेंगे चेंज इन Q, Q में कितना चेंज आया, इसे लिखते हैं डेल Q, और देखिए क्या चेंज आया। अगर MUTATION होने की रेट म्यू है तो टोटल P copy में कितना MUTATION हो सकता है, ये हो गया change in Q due to forward mutation, ये इक्वेशन वन है, change in Q due to forward mutation. समझ में आई मेरी बात? ध्यान से वापस सुन लीजिए। फॉरवर्ड MUTATION किसे कहते हैं? जब डोमिनेंट एलील में MUTATION हो जाए और वो डोमिनेंट से रिसेसिव बन जाए तो उसे फॉरवर्ड MUTATION कहते हैं। जब डोमिनेंट एलील बदल जाएगा तो डोमिनेंट एलील कम हो जाएंगे और म्यूटेंट एलील बढ़ जाएंगे। तो ऐसे में हम Q में कितना चेंज आया वो ऐसे कैलकुलेट करते हैं जो आपके सामने है। अब बात करते हैं अपन बैकवर्ड MUTATION की। बैकवर्ड MUTATION का मतलब आप समझ लीजिए, बैकवर्ड MUTATION इसको लिखेंगे हम न्यू से। जब स्मॉल ए में चेंज आए और स्मॉल ए वापस कैपिटल ए बन जाए, इसे कहते हैं बैकवर्ड MUTATION. इससे क्या होगा, स्मॉल ए का नंबर कम होगा और कैपिटल ए का नंबर बढ़ेगा। हार्डी विनबर्ग की लैंग्वेज में मैं ये कह सकता हूं कि जब Q change होकर के P बन जाए तो Q का नंबर कम होगा और P का नंबर बढ़ेगा। ऐसे में हमको चेक करना है change in Q due to backward mutation, due to backward mutation. तो ये बैकवर्ड MUTATION कितना आएगा, ये आएगा del Q equals to बैकवर्ड MUTATION की रेट है न्यू, तो टोटल क्यू कॉपी में चेंज होगा। ये हो गया हमारे पास में बैकवर्ड MUTATION. आप दोनों इक्वेशन समझ लीजिए। अगर एक एलील में चेंज आने के चांस है म्यू, तो टोटल पी एलील्स में कितने होंगे, और अगर एक में आने के चांस है न्यू, तो टोटल क्यू में कितने चेंज होंगे। इस तरीके से ये ज्ञात किया जा सकता है आसानी से। अब यदि आपको फॉरवर्ड और बैकवर्ड MUTATION पता चल जाए तो आप एक कैलकुलेशन कर सकते हो, और वो कैलकुलेशन कहलाती है नेट चेंज, या इसी को बोलते हैं overall change in Q. Q में ओवरऑल चेंज कितना आया? Q में ओवरऑल चेंज का फॉर्मूला होगा forward mutation minus backward mutation. ये हो गया हमारे पास में एक और इंपॉर्टेंट इक्वेशन नेट चेंज या ओवरऑल चेंज का। जैसे ये सिंपल सा प्रॉफिट एंड लॉस वाली सी बात है कि आपको किसी बिजनेस में टोटल प्रॉफिट कितना हुआ, उससे आपका जो इनकम है वो बढ़ेगा, टोटल लॉस कितना हुआ उससे आपका इनकम घटेगा, बट आपको ओवरऑल चेंज कितना आया इनकम में, तो आप प्रॉफिट माइनस लॉस कर सकते हो। सेम तो यहां किया मैंने। अच्छा, जब आपको नेट चेंज क्यू का पता चल जाए तो आप नेट चेंज या overall change overall change in P पता कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, वन माइनस डेल क्यू करना है। अगर आप एक में से क्यू का चेंज घटा दोगे तो बचा हुआ चेंज क्या रहेगा, पी का रहेगा। अब आप तीसरी इक्वेशन है, इसको ध्यान में रखिएगा, ये हमारे काम की इक्वेशन रहेगी। तीसरी जो इक्वेशन है इसको याद रखिए। अब मैं आपको आगे कुछ चीजें समझा देता हूं। जैसे जैसे हमको ये पता है कि P plus Q ये होता है वन, राइट, पता है आपने? तो P की वैल्यू क्या आती है यहां पे, वन माइनस क्यू, ये आ जाएगी। अब मैं यदि ये P की वैल्यू इक्वेशन थ्री में रख दूं, फ्रॉम इक्वेशन थ्री, जो कि हमारी ये रही इक्वेशन थ्री, ये वाली, P की जगह ये जो P लिखा है ना, इसकी जगह वन माइनस क्यू करना है मेरे को, तो क्या इक्वेशन चेंज होगी देखिए आप, डेल क्यू इक्वल्स टू ये आ जाएगा mu one minus Q minus nu Q.
ये हो गया अपने पास। अब इसको थोड़ा सा और इलेबोरेट कर लेते हैं। Del Q equals to mu को वन से मल्टीप्लाई करो म्यू माइनस म्यू को क्यू से मल्टीप्लाई करो म्यू क्यू और माइनस न्यू क्यू, ऐसे हो गया। अब आप एक चीज देखिए कि यहां पर ये माइनस और क्यू, माइनस और क्यू कॉमन है, minus Q minus Q common है ना, आप इसे साइड में निकाल लीजिए। जब आप माइनस क्यू को साइड में निकालोगे तो ये इक्वेशन ऐसी बन जाएगी, म्यू माइनस क्यू को साइड में ले लीजिए, ब्रैकेट में बचेगा म्यू प्लस न्यू, ये बच गया। इतनी चीज समझ में आई। अब यदि फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड MUTATION की रेट है वो बराबर हो जाए, if forward mutation equals to backward mutation, यदि ऐसा हो जाए तो डेल क्यू बराबर क्या हो जाएगा, जीरो। यदि प्रॉफिट और लॉस दोनों बराबर हो जाए तो नेट जो अपना चेंज आएगा वो नेट चेंज जीरो हो जाएगा। ये हो गया। तो अब मैं आपको बताता हूं at equilibrium, at equilibrium change in del Q, change in Q कितना है, एट इक्विलिब्रियम चेंज कितना है। तो ये तो चेंज है जीरो, और ये इक्वेशन अपनी ऊपर वाली देखो, mu minus Q mu plus nu, यानी मैंने इस डेल क्यू की जगह जीरो रख दिया क्योंकि ये इक्विलिब्रियम की बात चल रही है। अब देखिए यदि मैं ये minus Q del sorry minus Q mu plus nu को इधर ले आऊं, इस साइड में शिफ्ट कर दूं, तो कुछ एक ऐसी इक्वेशन बन जाएगी। यहां लिख देता हूं मैं, Q mu plus nu बराबर म्यू, ये ऐसे आ गया। और अब फाइनली मैं अगर Q की वैल्यू कैलकुलेट करूं तो ये आएगा mu divided by mu plus nu. ये जो इक्वेशन आई है इस इक्वेशन को बोलते हैं change in P at equilibrium.
Change in Q, P नहीं, Q at equilibrium, equilibrium के ऊपर चेंज है ये, और इसको ऐसे लिखते हैं Q cap equals to mu divided by mu plus nu. इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं ना कि Q cap equals to mu का मतलब है फॉरवर्ड MUTATION, फॉरवर्ड MUTATION, और नीचे देखो क्या लिखा हुआ है, फॉरवर्ड प्लस बैकवर्ड MUTATION. बस ये अपना हो गया म्यूट MUTATION वाला टॉपिक कंप्लीट, कि MUTATION में हमें किस प्रकार से फॉरवर्ड बैकवर्ड, किस प्रकार से हमको इक्विलिब्रियम पे चेंजेस कैलकुलेट करने हैं। यदि आपको किसी भी मोमेंट पर P में चेंज कैलकुलेट करना हो, जैसे आप चाहते हो P cap कितना है, तो आपको वन में से Q cap को माइनस करना है, ये आपका P cap आ जाएगा। तो ये आप जरूर से अच्छे से समझ के देख लें एक बार दोबारा, क्योंकि इसमें अब और समझाने लायक बात कुछ भी नहीं है। एक तो हमारे इस फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन आता है और एक हमारे इस फॉर्मूला के ऊपर क्वेश्चन आता है, तो आप ये दोनों ही फॉर्मूला कैसे बनाए हैं वो देख लीजिए, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं, genetic drift as sampling error. इसका मतलब क्या होता है? जब आप बिना प्रैक्टिकल किए हुए पेन और पेपर के मदद से कोई भी डाटा निकालते हो तो वो डाटा आपको फॉर्मूला के अकॉर्डिंग मिलते हैं, राइट। लेकिन जब आप रियल में किसी पॉपुलेशन को जाके चेक करते हो तो वो आपको उससे अलग मिलेंगे। जैसे इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल ऐसे समझिए कि बॉय और गर्ल होने की प्रोबेबिलिटी हाफ हाफ है, ठीक है। बॉय होने की प्रोबेबिलिटी भी हाफ है और गर्ल होने की प्रोबेबिलिटी भी हाफ है। अब मान लीजिए कि मैं आपसे ये कहूं कि एक फैमिली में दस बच्चे हैं, बताइए इनमें से बॉय कितने हैं गर्ल कितने हैं। तो आप यदि उस फैमिली में जाए बिना खाली प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे बात करोगे तो आप कहोगे कि सर उस फैमिली में पांच बॉयज हैं और पांच गर्ल्स हैं, क्योंकि प्रोबेबिलिटी दोनों की हाफ हाफ है, इसलिए उस फैमिली के अंदर दस में से हाफ बॉयज होने चाहिए, दस में से हाफ गर्ल्स होनी चाहिए। लेकिन जब आप उसी फैमिली में वास्तव में चेक करने जाओगे तो आपको मुश्किल से पांच बॉय पांच गर्ल मिलेंगे। ये बात आप भी जानते हो, या तो गर्ल्स ज्यादा होंगे या बॉयज ज्यादा होंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको इक्वल नहीं मिल सकते, पर आपको मैक्सिमम केस के अंदर इक्वल नहीं मिलेंगे। आपसे कहा जाए एक फैमिली में दो बच्चे हैं, तो अब प्रोबेबिलिटी के हिसाब से एक लड़का एक लड़की होना चाहिए, लेकिन कभी कभी दोनों लड़के होते हैं, कभी दोनों लड़कियां होती हैं, कभी एक लड़का एक लड़की भी हो सकती है। इसे कहते हैं sampling error. जब आप genetic drift का इफेक्ट पेपर के ऊपर निकालोगे तो वो तो फॉर्मूला बेस्ड निकलेगा, क्योंकि उसमें तो अपने को फॉर्मूला इस्तेमाल करना है। लेकिन जब उसी genetic drift को आप रियल में जाके चेक करोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये फॉर्मूला से काम नहीं चल रहा, फॉर्मूला वाली वैल्यू और ये वैल्यू तो अलग अलग है। इसे कहते हैं sampling error. चलिए आगे बढ़ते हैं, अपन कुछ चीजें सीखते हैं। How does allele frequency change? Allele की फ्रीक्वेंसी कैसे चेंज होती है, उसकी एक छोटी सी कहानी है पांच पॉइंट्स में। पहला point, each population has capital N number of individuals, that is two N alleles या N alleles at a given locus. इसका मतलब क्या है? मान लीजिए मैं ये कहूं कि एक पॉपुलेशन में टोटल मेंबर्स हंड्रेड है, टोटल मेंबर्स हंड्रेड है, तो इसका मतलब होगा कैपिटल एन। कैपिटल एन का मतलब होता है टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स। अब मैं ये कहूं कि ये जो हंड्रेड मेंबर्स हैं, इन सबके पास कुल मिला के number of total alleles of A gene के ए जीन कितने हैं? एक इंसान के पास दो ए होते हैं, हो सकता है दोनों कैपिटल ए कैपिटल ए हो, हो सकता है एक कैपिटल ए हो एक स्मॉल ए हो, हो सकता है दोनों स्मॉल ए स्मॉल ए हो। एक इंसान के पास दो कैपिटल ए, तो सौ इंसानों के पास कितने कैपिटल ए हुए, कितने ए हुए? दो सौ ए हो गए ना। यानी एलील्स का नंबर है वो आप या तो ऐसे लिख सकते हो टू इंटू कैपिटल एन, या आप स्मॉल एन भी लिख सकते हो। ये याद रखना, आगे काम आएगा। नंबर ऑफ एलील्स या तो टू एन लिख दीजिए या एन लिख दीजिए। अब इकोलॉजी की एक छोटी सी बात है।
नेचर के अंदर हर पॉपुलेशन की size limited space and limited food की वजह से फिक्स होती है। कोई ट्री है, ट्री पे कितने बर्ड होंगे, कोई गार्डन है, गार्डन में कितने इंसेक्ट होंगे, कोई फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट में कितने डियर होंगे। तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स उस पॉपुलेशन के लिए कितना फूड एंड स्पेस अवेलेबल है, इस बात पे निर्भर करते हैं। ये बात आप मानते हो? कैरिंग कैपेसिटी का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो आप यहां से। तो ये एक सेकंड पॉइंट हो गया। अब तीसरा पॉइंट देखिए, जब कभी भी रिप्रोडक्शन का टाइम आता है तो thousands of sperms and eggs produce करते किए जाते हैं। बहुत सारे एग्स होंगे, बहुत सारे स्पर्म्स होंगे। ये जितने भी एग्स एंड स्पर्म का फ्यूजन होगा उतने ज्यादा जाइगोट बनेंगे। पर अब वापस से इकोलॉजी का कॉन्सेप्ट अप्लाई हो गया कि बनने को तो हजार जाइगोट बन गए, पर उस हैबिटाट के अंदर तो सौ मेंबर्स के लिए ही फूड एंड स्पेस है, तो हजार में से नौ सौ को मरना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आ रही है? ये पांचों पॉइंट्स क्या कहना चाह रहे हैं समझ लो। एक पॉपुलेशन के अंदर टोटल नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स जो होता है ना, उसको बोलते हैं कैपिटल एन, ठीक है। एक जीन के दो एलील्स होते हैं एक इंडिविजुअल में, तो एक जीन के टोटल कितने एलील्स हो गए? Total individual multiply by two. अब रिप्रोडक्शन के समय हजारों एग्स बनते हैं, हजारों स्पर्म्स बनते हैं, फर्टिलाइजेशन होता है तो हजारों एग्स बनते हैं, पर नेचर में हर एक स्पीसीज के लिए fixed limited space and food होता है, तो उतना ही मिलेगा खाने के लिए। तो अब हमारे पास में ultimately certain number of individual ही जिंदा बच पाएंगे। अब आपको मैं एक चीज बताता हूं, Effective Population Size का क्या मतलब है। इफेक्टिव का मतलब है ऐसे मेंबर्स जो एक्टिवली या इफेक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं रिप्रोडक्शन के अंदर। जैसे सपोज करो कि मैं आपसे कहूं कि एक पॉपुलेशन में हजार मेंबर है, हजार मेंबर, हजार में से दो सौ मेल और चार सौ फीमेल एक्चुअली रिप्रोडक्शन कर सकती है। दो सौ मेल प्लस चार सौ फीमेल ही रिप्रोडक्शन करते हैं, बाकी के मेंबर्स या तो बूढ़े हो चुके हैं या अभी बच्चे हैं। तो इस पॉपुलेशन की इफेक्टिव साइज छह सौ होगी, ना कि हजार। आपको इफेक्टिव पॉपुलेशन साइज, इसको बोलते हैं एन ई, इसका एक फॉर्मूला है वो याद रखना है।
Four into number of males into number of females divided by number of males plus number of females. ये ऐसे आपको पता करना है, number of males and number of females. आप एक चीज का ध्यान रखिएगा, maximum N E is possible when number of males equal to number of females. जिस पॉपुलेशन के अंदर number of males and number of females equal होते हैं, उसी पॉपुलेशन के अंदर Effective Population Size है वो सबसे ज्यादा होती है। ये आप चेक कर सकते हैं, इसमें कोई पार्शियलिटी नहीं है। अब आप मेरी बात को ध्यान से सुने, समझे। मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि इस पॉपुलेशन के अंदर हजार मेंबर्स हैं, एन की वैल्यू हजार है, और मैं आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि यहां पे टोटल दो सौ मेल्स एंड टोटल चार सौ फीमेल्स हैं जो रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो आप इनकी Effective Population Size calculate करें। फॉर्मूला लगाओ, four into number of males into number of females divided by number of males number of females, plus करना है। अब ये क्या आया आपके सामने देखिए, चार आठ और आठ चौके बत्तीस, ये तो आ गया आपका बत्तीस और डिवाइडेड बाई this one, और ये आपका आ जाएगा तीस, दो अट्ठारह एंड दो, समथिंग लाइक that. ये है Effective Population Size. अभी मैंने आपसे एक बात बोली कि मैक्सिमम Effective Population Size कब हो सकती है, जब number of male and female equal हो तब हो सकती है। तो आप एक न्यूमेरिकल करिएगा, मैं आपको बता रहा हूं कि एक पॉपुलेशन के अंदर हंड्रेड मेंबर्स हैं, लेट से हंड्रेड मेंबर्स हैं। अब मैं आपको कुछ सिचुएशन दे रहा हूं। केस वन, मेल्स का नंबर सेवेंटी है, फीमेल्स का नंबर थर्टी है। केस टू, मेल्स का नंबर फिफ्टी है, फीमेल्स का नंबर फिफ्टी है। And case three, मेल्स का नंबर let's say कि ट्वेंटी है और फीमेल्स का नंबर एटी है। आप इन सब के लिए एन ई चेक करिए, सबके लिए आप अपने लेवल पे कर लेना, ये आपको पता चल जाएगा एन ई की मैक्सिमम वैल्यू वहीं आती है जहां number of males and number of females है वो इक्वल हो जाते हैं। ठीक है, तो ये हुआ अपने पास में Effective Population Size. चलिए नेक्स्ट अभी बात करते हैं अपन genetic drift में कैसे sampling error होती है। आपके सामने एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, एकदम आराम से इसको समझिए। The probability of a neutral mutation to be lost from the population equals to one upon two n, या इसको आप वन अपॉन एन भी लिख सकते हो। अब ये मैं आपको समझाता हूं, कोशिश करूंगा प्रॉपर तरीके से समझा पाऊं। इनकेस आपको नहीं समझ में आए तो भी आप ये रट के जरूर चले जाना, एग्जाम में काम आ सकता है। सबसे पहले बात करिए न्यूट्रल MUTATION का मतलब क्या होता है। तो आप कहेंगे न्यूट्रल MUTATION का मतलब ऐसा MUTATION जिसके होने से कोई इल इफेक्ट नहीं पड़ता, कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, उसे हम कहते हैं न्यूट्रल MUTATION. ठीक है ये चीज। अब मेरी बात ध्यान से समझिए। मान लीजिए कि एक पॉपुलेशन है, ठीक है, पॉपुलेशन, इस पॉपुलेशन के अंदर टोटल पांच मेंबर्स हैं, पांच मेंबर्स, और पांचों के पांचों मेंबर्स कैसे हैं? कैपिटल ए कैपिटल ए है, यानी कि यहां कोई MUTATION नहीं है, यहां पर नो MUTATION, नो MUTATION. ठीक बात है ये। अब अब यहां एक MUTATION हो जाता है, MUTATION, और MUTATION होने से एक कैपिटल ए की कॉपी स्मॉल ए बन जाती है, बाकी सारे के सारे जितने हैं उतने के उतने रहते हैं। ये देखो आप, यहां पर एक स्मॉल ए आ गया, यानी पॉपुलेशन के अंदर MUTATION आ गया है, MUTATION प्रेजेंट। हालांकि ये MUTATION ये MUTATION न्यूट्रल है, कोई इससे इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बट है तो सही MUTATION ये। अब हम चाहते हैं कि ये MUTATION क्या हो जाए, लॉस्ट हो जाए। तो आप मुझे ये बताइए इसको लॉस्ट कैसे कराएं? इसकी जगह यदि वापस कैपिटल ए आ जाए तो, बैकवर्ड MUTATION हो जाए तो, मेरी बात समझ पा रहे हैं आप? तो आप ये समझें कि इस MUTATION को वापस लॉस्ट करने के लिए हमें कितने एलील में चेंज करना है? एक में। यहां टोटल नंबर ऑफ एलील्स कितने हैं? यहां टोटल नंबर ऑफ एलील्स है टू एन, पांच मेंबर है, दस एलील है, गिन लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस एलील है, तो पांच मेंबर्स है मल्टीप्लाइड बाय टू, और इनमें से कितने एलील में बैकवर्ड MUTATION चाहिए? एक एलील में चाहिए। तो MUTATION के लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी आई? वन अपॉन टू एन। आया समझ में? ये एक जगह पर MUTATION हुआ है, टोटल हमारे पास में टेन एलील्स है, टेन एलील्स। अब टेन एलील्स में से एक एलील को वापस चेंज करना है, तो टेन में से एक, वन अपॉन टेन। इसी वन अपॉन टेन को मैं क्या लिख सकता हूं? इसी वन अपॉन टेन को मैं टू इंटू फाइव भी तो लिख सकता हूं ना, क्योंकि फाइव मेंबर्स है, और ये फाइव को मैं एन भी तो लिख सकता हूं ना। ये हो गया हमारा MUTATION के लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी। अब दूसरा formula, the problem probability of a neutral mutation to be fixed in the population. यहां एक छोटी सी चीज आपको समझनी बहुत जरूरी है। एक तो होता है एलील फिक्स होना, कि mutant allele is fixed in the population. Mutant allele fix होने का मतलब है जब उस पॉपुलेशन के प्रत्येक मेंबर के अंदर, प्रत्येक मेंबर में स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाए तो हम कहेंगे यहां स्मॉल ए फिक्स हो गया है। हम यहां वो फिक्स नहीं पढ़ रहे, हम पढ़ रहे हैं MUTATION का फिक्स होना। MUTATION फिक्स कैसे होगा? देखो, मान लीजिए एक पॉपुलेशन है जिसमें पांच मेंबर्स हैं और पांचों मेंबर्स हैं उनका जीनोटाइप है कैपिटल ए कैपिटल ए।
ठीक है। यहां पर नो MUTATION, कोई MUTATION नहीं है, बिल्कुल सही बात है, यहां कोई MUTATION नहीं है। यहां टोटल कितने मेंबर्स है? पांच, तो एन कितना है यहां पे? दस। समझ रहे हो आप? अब आप यहां एक MUTATION कराओ, करा दिया भाई MUTATION, तो इसमें एक MUTATION कराने से कोई एक मेंबर है वो बन जाएगा कैपिटल ए स्मॉल ए और बाकी मेंबर्स सेम रहेंगे। लो जी भाई MUTATION हो गया है। अब आप क्या चाहते हो कि ये MUTATION इस पॉपुलेशन में फिक्स हो जाए। ये MUTATION इस पॉपुलेशन में फिक्स कैसे होगा? ये MUTATION इस पॉपुलेशन में फिक्स तब होगा जब ये दूसरा एलील है इसमें भी MUTATION हो जाए, और जब इस एलील के अंदर MUTATION हो जाएगा और ये स्मॉल ए स्मॉल ए बन जाएगा ना, तो आगे जब कभी भी रिप्रोडक्शन होगा तो इस इंडिविजुअल का एक स्मॉल ए तो पक्का अगली जनरेशन में जाएगा। मेरी बात को ध्यान से सुने, यदि आप इस कैपिटल ए स्मॉल ए का रिप्रोडक्शन करवाते हैं दूसरे मेंबर के साथ, तो क्या पता इसका केवल कैपिटल ए ही आगे जाए और सारे मेंबर्स कैपिटल ए ही बने, कैपिटल ए कैपिटल ए। तो इसका मतलब तो ये MUTATION अगली जनरेशन में गायब हो जाएगा। हम चाहते हैं कि ये MUTATION अगली जनरेशन में जाए, तो अगर इस इंसान के पास दूसरा भी स्मॉल ए होगा तो हंड्रेड परसेंट ये MUTATION आगे जाएगा ही जाएगा। इसलिए MUTATION को फिक्स करना है तो क्या करो, दूसरा वाला जो एलील है ना उसको भी स्मॉल ए बना दो, जिससे ये श्योर हो जाएगा कि इस इंसान से जो भी मैटिंग करेगा आगे एक स्मॉल ए पक्का जाएगा। तो आप मुझे बताओ कि यदि मुझे कैपिटल ए को फिक्स करना, कैपिटल ए को म्यूटेंट बनाना है, तो मुझे दस में से कितने एलील में चेंज करना है? ओनली एक में। और क्या कर दूंगा मैं यहां पे, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं और इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं। फॉर्मूला वही आएगा, बस समझने का अंतर है। यदि हम चाहते हैं कि स्मॉल ए गायब हो जाए तो हमें स्मॉल ए को वापस कैपिटल ए बनाना है, तो भी वो टेन में से एक एलील में चेंज करना है। और यदि हम चाहते हैं कि स्मॉल ए यहां पर रह जाए तो दूसरे कैपिटल ए को स्मॉल ए बना दो ताकि यहां स्मॉल ए रहे ही रहे। बस हम ये नहीं कह रहे कि स्मॉल ए को फिक्स करना है। स्मॉल ए फिक्स कब होगा? जब सबके अंदर स्मॉल ए स्मॉल ए हो जाएगा। हमें तो खाली एक MUTATION है उसको फिक्स करना है। तो ये हमारे पास में दूसरा केस हो गया। अब तीसरा केस समझते हैं।
तीसरा केस है how much proportion of population in which allele is fixed or lost per generation. Per generation कितना फिक्स होगा और कितना लॉस होगा, इसका सीधा फॉर्मूला याद करना है तो वन अपॉन फोर एन कर लो, और कैसे ये फॉर्मूला आया वो मैं बताता हूं। सपोज करिए एक पॉपुलेशन है और उसमें केवल दो ही मेंबर्स है, दो ही members, capital A small A, capital A small. इन दोनों मेंबर्स के पास एक एक न्यूट्रल MUTATION है और एक एक कॉपी एकदम सही। वापस समझिए, ये पॉपुलेशन केवल दो मेंबर्स की बनी है, ठीक है, दो मेंबर की पॉपुलेशन है, दोनों के पास एक एक स्मॉल ए है और एक एक कैपिटल ए है। अब यदि इन दोनों से नेक्स्ट जनरेशन बनाई जाए तो नेक्स्ट जनरेशन कैसे बनेगी? एक बनेगा कैपिटल ए कैपिटल ए, एक बनेगा कैपिटल ए स्मॉल ए, एक और बनेगा कैपिटल ए स्मॉल ए, एक और बनेगा स्मॉल ए स्मॉल ए। ये बन गई नेक्स्ट जनरेशन, ठीक है। ये है population of four members, next generation है पॉपुलेशन ऑफ फोर मेंबर्स। अब जरा आप गौर से इन चारों मेंबर्स को देखो, आपको एक चीज समझ में आएगी। क्या? ये जो स्मॉल ए स्मॉल ए है, इस स्मॉल ए स्मॉल ए के पास दोनों ही एलील स्मॉल ए है। इसका मतलब इसमें, इस इंडिविजुअल में MUTATION फिक्स हो गया है। इसके पास दोनों कॉपी स्मॉल ए की है, इसमें तो पक्का फिक्स है MUTATION. अब जरा आप इस कैपिटल ए कैपिटल ए को देखो, इसके पास तो एक भी कॉपी नहीं है ना स्मॉल ए, तो इसके पास से तो MUTATION लॉस हो गया, तो हम कहेंगे कि इसमें से MUTATION लॉस्ट हो चुका है। अब जरा आप ये बताओ कि इनका प्रपोर्शन क्या है। आप कहोगे कि sir small a small a है वो वन बाई फोर है और कैपिटल ए कैपिटल ए भी वन बाई फोर है। मेरी बात समझ में आ रही है? यदि हम इन चार मेंबर की पॉपुलेशन में से उन मेंबर्स की बात करें जिनके पास स्मॉल ए बिल्कुल नहीं है, दोनों कैपिटल ए हैं, तो वो वन बाई फोर मेंबर्स है। और यदि हम ऐसे मेंबर्स की बात करें जिनके पास दोनों स्मॉल ए है तो वो भी वन बाई फोर है। इनके पास लॉस्ट हो चुका है, इनके पास फिक्स्ड हो चुका है न्यूट्रल MUTATION.
तो न्यूट्रल MUTATION के लॉस और फिक्स होने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई? ये तो हो गई वन बाई फोर। या तो वन बाई फोर मेंबर्स होंगे जिनमें लॉस्ट हो चुका है, या वन बाई फोर मेंबर्स होंगे जिनमें फिक्स हो चुका है। अब बात कर रहे हैं पर जनरेशन, तो पर जनरेशन कितने मेंबर्स बनते रहेंगे? पर जनरेशन एन मेंबर्स बनते रहेंगे। तो ये फॉर्मूला आया वन बाई फोर एन। देखो लिखा ना पर जनरेशन, तो एक जनरेशन के अंदर एक जनरेशन के अंदर यदि वन बाई फोर प्रोबेबिलिटी है तो अब अगली जनरेशन में जो एन मेंबर्स है उनमें कितनी होगी? अगेन वन बाई फोर होगी, या तो फिक्स या लॉस होने की। तो ये फॉर्मूला अपना वन बाई फोर एन बनेगा। नेक्स्ट देखो, लिखा है each class of allele frequency between zero to one decrease at the rate of one by two n per generation. वापस समझो इसको भी, ये भी समझ में आ जाएगा। मान लीजिए एक पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन वन, इसमें दो मेंबर है, capital A capital A and capital A capital A, ठीक है। इसमें कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी है वन और स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी है जीरो, है कि नहीं? बिल्कुल है। अब सपोज करो कि एक MUTATION हो गया और MUTATION होने के कारण एक इंसान में एक स्मॉल ए आ गया। यहां क्या हो गया? यहां हो गया MUTATION, ठीक है जी, MUTATION हो गया। अब यदि ये दोनों इंसान मैटिंग करें तो दोनों इंसान की मैटिंग से एक बनेगा कैपिटल ए कैपिटल ए, एक बनेगा कैपिटल ए स्मॉल ए, और ये बन गई पॉपुलेशन टू, पॉपुलेशन टू। अब जरा यहां कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी देखो कितनी है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और स्मॉल ए की फ्रीक्वेंसी कितनी है, zero point two five. Total चार ए है ना, एक दो तीन चार, तो चार में से तीन कौन है? कैपिटल ए, कितना आया पॉइंट सेवन फाइव, और स्मॉल ए कितना आएगा one by four, zero point two five. पहले कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी थी जीरो पॉइंट सॉरी पहले कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी थी वन, और अब कैपिटल ए की फ्रीक्वेंसी कितनी डिक्रीज हो गई, zero point two five minus हो गई है ना। इसी जीरो पॉइंट टू फाइव को यदि मैं वन बाई फोर लिख दूं तो भी चलेगा, और इसी को मैं यदि दो ही तो मेंबर है ना ये, इसी को यदि मैं ऐसे लिख दूं तो भी चलेगा, क्योंकि दो ही मेंबर से तो अपन ने बात करी है, तो टू एन। आप ये भी समझो, पहले वाली जो जनरेशन है, फर्स्ट जनरेशन, उसमें टोटल चार एलील्स है, चार एलील्स, और अगली जनरेशन के अंदर चार एलील्स है लेकिन एक एलील है वो चेंज हो गया, पॉपुलेशन वन और ये पॉपुलेशन टू है मान लो, तो नेक्स्ट जनरेशन के अंदर चार में से एक जगह पर स्मॉल ए आ गया ना, तो one by four capital A decrease हो गया और वन बाई फोर पे स्मॉल ए आ गया। ये पर जनरेशन। इसी वन बाई फोर को मैं टू एन भी लिख सकता हूं क्योंकि दो मेंबर है तभी तो चार एलील है। ये ऐसे आता है। नेक्स्ट देखिए, ये एक बड़ा सा फॉर्मूला है, इसमें ज्यादा कुछ खास करने की जरूरत नहीं है, खाली पढ़ो और ये याद रखो। यदि random genetic drift is the only mechanism, ना तो नेचुरल सिलेक्शन होना चाहिए, ना MUTATION होना चाहिए, ना माइग्रेशन होना चाहिए, क्या होना चाहिए? ओनली genetic drift, और वो भी रैंडम वाली genetic drift. यदि केवल genetic drift होती है एक पॉपुलेशन में, then after a large number of generations, जैसे सौ जनरेशन के बाद में expected number of populations in which an allele would have been fixed, ऐसी कितनी पॉपुलेशंस होगी जिसमें कोई एक एलील फिक्स हो गया, यानी सभी के अंदर वही एलील है। तो उसका एक फॉर्मूला है भाई, सीधे सीधे ये याद करो, इसमें कोई डेरिवेशन नहीं है मेरे पास में, सीधा का सीधा ये formula, number of populations divided by two N. ये आपके सामने इतना पैराग्राफ लिखा हुआ आएगा उस सवाल के अंदर, और आपसे कहेंगे कि वहां थाउजेंड पॉपुलेशंस हैं, तो बताओ थाउजेंड पॉपुलेशंस में कितनी पॉपुलेशंस के अंदर एक एलील फिक्स हो चुका है, और आपको नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स भी दे दिए जाएंगे कि हर पॉपुलेशन में दस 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 मेंबर्स हैं, ऐसे करके। नेक्स्ट देखिए, probability of being homozygote in a given population. Population में होमोजाइगोट बनने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? होमोजाइगोट्स बनने की प्रोबेबिलिटी होती है one by four sorry one by two N. कैसे देखो, मान लीजिए एक ये पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन वन, ठीक है, इस पॉपुलेशन वन के अंदर कितने मेंबर्स हैं? दो मेंबर्स होंगे। अब यदि मैं इस मेंबर इन पॉपुलेशन में किसी एक को होमोजाइगोट बनाना चाहूं तो मुझे MUTATION करना पड़ेगा, MUTATION.
अब क्या करूं मैं, या तो मैं इस कैपिटल ए को स्मॉल ए बना देता हूं ताकि ये होमोजाइगोट बन जाएगा, या मैं एक काम करता हूं दूसरे वाले स्मॉल ए को कैपिटल ए बना दूं तो वो भी क्या बन जाएगा, होमोजाइगोट। मुझे एक होमोजाइगोट बनाना है तो मुझे क्या करना है, मेरे सामने चार एलील है, चार में से मैं किसी एक को चेंज कर दूं, एक को। चार एलील कैसे है, क्योंकि दो इंडिविजुअल है तभी तो चार एलील है। तो ये बन गया हमारे पास में होमोजाइगोट होने की प्रोबेबिलिटी। जैसे मैं इसको ये कर देता हूं तो ये बन गया हमारे पास में होमोजाइगोट। आपको यदि पर जनरेशन पूछते ना तो पर जनरेशन में आपको क्या करना होता है, रिप्रोडक्शन कराना होता है। यदि पर जनरेशन पूछा जाए ना तो पर जनरेशन में रिप्रोडक्शन करा देंगे, अगली जनरेशन बना देंगे। यहां अगली जनरेशन नहीं बनानी है, यहां बोलना है कि टोटल मेंबर्स में से होमोजाइगोट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। अब यदि आपको होमोजाइगोट की प्रोबेबिलिटी आ गई तो आपको हेटेरोजाइगोट की प्रोबेबिलिटी इस फॉर्मूला से निकालनी है, वन माइनस एफ। क्यों? क्योंकि एक पॉपुलेशन में या तो होमोजाइगोट होते हैं या हेटेरोजाइगोट होते हैं। जो हेटेरोजाइगोट है उनको छोड़ के होमोजाइगोट है, जो होमोजाइगोट है उनको छोड़ के हेटेरोजाइगोट है। तो आप यदि one minus sorry one minus homozygotes ऐसा कर दोगे तो ये आ जाएगा नंबर ऑफ हेटेरोजाइगोट। ये आई नहीं है, ये वन है भाई, ठीक है, थोड़ा सा इसका ध्यान रखना, ये आई नहीं है, ये वन है। वन माइनस होमोजाइगोट्स, ये एक और फॉर्मूला, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है। नेक्स्ट देखो, number of heterozygotes after one generation, एक जनरेशन के बाद में कितने हेटेरोजाइगोट बचेंगे। ये थोड़ा सा कंप्यूटर की वजह से ठीक से नहीं लिखा हुआ, मैं आपको समझाता हूं। अगर हम एक जनरेशन के बाद में बात करें हेटेरोजाइगोट्स की, तो इसे हम लिखेंगे टी प्लस वन, यानी number of heterozygote number of heterozygotes after one generation equals to, पहले तो आप ये बताओ कि नॉर्मल हेटेरोजाइगोट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो आप कहोगे one minus one by two n. One by two n तो होमोजाइगोट की है, बची हुई हेटेरोजाइगोट की है, और इनिशियल नंबर ऑफ हेटेरोजाइगोट कितना है उससे मल्टीप्लाई कर दो, इनिशियल नंबर ऑफ हेटेरोजाइगोट्स, यही तो होता है ना, मैंने आपको बताया था।
कि टी टाइम बाद कितने होंगे, तो पहले कितने हैं मल्टीप्लाइड बाई क्या प्रोबेबिलिटी है आगे उतने बनने की। तो ये हो जाएगा हमारे पास में फॉर्मूला नंबर एट। अब लास्ट दो फॉर्मूला की बात करते हैं। एक सिंपल सा आपको फॉर्मूला दे रखा है, in a population of effective population size N E in which the neutral mutation rate is mu, यहां म्यू लिख लेना, is mu, then the frequency of heterozygote at equilibrium कितना होगा। ये फॉर्मूला आपको रटना है। Number of heterozygotes equals to four N E mu zero, ये म्यू जीरो आएगा, mu zero divided by four N E mu zero plus one. अब इनके डेरिवेशंस एक तो कॉम्प्लिकेटेड है और दूसरे मिले भी नहीं मुझे, तो जैसा है वैसा याद करो, न्यूमेरिकल नहीं आएगा, सिर्फ फॉर्मूला पूछा जाएगा। तो सही फॉर्मूला क्या है ये आपके सामने है। In a population of effective population size N E, जैसे मान लीजिए कोई पॉपुलेशन में साठ मेंबर है वो इफेक्टिव है रिप्रोडक्शन में, तो उनमें से न्यूट्रल MUTATION रेट अगर ये है तो हेटेरोजाइगोट की फ्रीक्वेंसी क्या है वो आपकी ये आएगी। ये फॉर्मूले हैं, सीधे याद करो। अब बताता हूं मैं last formula. There are many separate populations, in every population there are n individuals. पहले तो ये समझो, जैसे मैं आपसे कहूं कि किसी जगह पर टेन पॉपुलेशंस है, टेन पॉपुलेशंस कैसे हैं टेन पॉपुलेशन? एक पॉपुलेशन, दूसरी पॉपुलेशन, तीसरी पॉपुलेशन, चौथी पॉपुलेशन, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, दस पॉपुलेशन है। और आपसे कहा है कि in every population there are n individuals, n individuals है। और मान लो मैं n की वैल्यू कितनी भी ले लूं, लो पंद्रह ले लेता हूं, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, यहां हर पॉपुलेशन में पंद्रह मेंबर्स हैं, n equals to fifteen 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 fifteen. After one generation of random mating, genetic drift expressed as, genetic drift जो है ना, इसको हम लिखेंगे एस पी स्क्वायर। ये कोई स्क्वायर स्क्वायर नहीं है, बस सिंबल है, इसका कोई स्क्वायर नहीं लेना, स्क्वायर रूट नहीं करना, कुछ नहीं करना। एस पी स्क्वायर मतलब genetic drift को कैसे एक्सप्रेस करोगे, तो टोटल एलील्स में से चेंज in P multiplied by change in Q, ये होता है फॉर्मूला। यानी कि इसे आप ऐसे लिखो S P square equals to P Q divided by two N, जहां एन की वैल्यू आपको दी हुई होगी। इस पे न्यूमेरिकल आ सकता है, देख लेना, इस पे न्यूमेरिकल आ सकता है। क्या करना है आपको, सिंपली जितनी टोटल एन दे रखा है उस एन का आप एलील बना लो दो से मल्टीप्लाई करके, और आपको एक क्वेश्चन में दिया हुआ होगा कि फ्रीक्वेंसी कितनी है, पी की कितनी है, क्यू की कितनी है, फॉर्मूला में रखो, आपका आंसर आएगा। अब देखो इनमें से कुछ फॉर्मूला तो ऐसे हैं जो फॉर्मूला के अंदर आपको one by two N, one by two N, one by two N ही याद करना है। जैसे लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी, न्यूट्रल MUTATION के फिक्स होने की प्रोबेबिलिटी, जैसे कि हेट्रोजाइ होमोजाइगस होने की प्रोबेबिलिटी, तीन फॉर्मूला में तो one by two N, one by two N, one by two N है। एक फॉर्मूला में वन बाई फोर एन है, लॉस्ट और फिक्स्ड होने की प्रोबेबिलिटी उसमें वन बाई फोर एन है, ठीक है। उसके बाद में एक दो फॉर्मूला और थे जिनमें one by two N, one by two N है। होमोजाइगस की वन बाई टू एन हो जाती है और ईच क्लास फ्रीक्वेंसी की डिक्रीज होती है, वो भी पर generation one by two N होती है। बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, जितने समझ में आए उतने आप समझिए, बाकी आप याद करके चले जाएं, एग्जाम टाइम से पहले आपको ये बेनिफिट दे सकते हैं। तो चलिए, thank you so much, अपन मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी अगले टॉपिक के साथ।